तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BSc Data Science Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं BSc Data Science Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीएससी का मतलब होता है बैचलर ऑफ साइंस और बीएससी डेटा साइंस का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल छह सेमेस्टर होते हैं। तो बीएससी डेटा साइंस का जो कोर्स है वो डेटा और उसके एनालिसिस पर फोकस करता है। तो अगर आपसे मैं डेटा साइंस की बात करूं तो डेटा साइंस एक ऐसी फील्ड है जहां हमें डेटा का इस्तेमाल करके नए और वैल्यूएबल इंसाइट्स प्राप्त करने का काम करते हैं। तो इसमें हम एक लार्ज अमाउंट का जो डेटा होता है उसे हम एनालाइज करते हैं ताकि हम पैटर्न्स और ट्रेंड्स को समझ सकें। तो डेटा साइंस में हम डेटा कलेक्शन, डेटा क्लीनिंग और डेटा एनालिसिस करते हैं। हम डेटा को ऑर्गेनाइज करते हैं और उसमें एनालाइज करने के लिए काफ़ी सारी ऐसी टेक्निक्स और टूल्स होते हैं जिसका हम इस्तेमाल करते हैं। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस इसमें एक्सेट्रा आ जाती हैं। तो इस कोर्स के माध्यम से आपको database management system, data mining, data warehousing etcetera जो चीज़ें होती हैं वो आप स्टडी करते हो। इसके साथ आपको डेटा की स्टोरेज, रिट्राइवल और सिक्योरिटी के कई तरीके सिखाए जाते हैं। तो बीएससी डेटा साइंस का जो कोर्स है वो डेटा ड्रिवन डिसीजन और प्रॉब्लम सॉल्विंग पर केंद्रित होता है, जिसमें आप एक लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को एनालाइज करके एक इंसाइट्स निकाल सकते हैं। तो हम कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को तो सॉल्व कर ही सकते हैं, इसके साथ हमको जो डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस होता है वो भी हमारा काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है। तो बीएससी डेटा साइंस का कोर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा कोर्स माना जाता है, जो कि आज के टाइम में काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इस कोर्स को करने में अपना काफ़ी इंटरेस्ट दिखाते भी हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की जो क्लास है उसे आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। साइंस के सब्जेक्ट्स होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, जो कि आप इन सब्जेक्ट्स को आप 12th की क्लास में आप स्टडी करते हो। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप डेटा साइंटिस्ट बन सकते हो, आप बिजनेस एनालिस्ट बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो।
तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। इसके साथ इस कोर्स को पूरा करने के बाद और भी काफ़ी सारी जो जॉब्स की पॉसिबिलिटीज़ हैं वो स्टूडेंट के लिए ओपन हो सकती हैं। और दोस्तों अगर आप अपनी आगे की स्टडी को और ज़्यादा कंटिन्यू रखना चाहते हो तो इसके लिए दोस्तों आप जो एमएससी के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप linear algebra, discrete mathematics, communication skills in English, cloud computing, big data analytics etcetera topics और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस के हिसाब से जै जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BSc Data Science Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी, अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।